So hello everyone, firstly I welcome you all to my channel Study with Bishu. तो बेसिकली आज के इस Video Lecture में हम लोग Class 12 का जो Fine Arts है, जिसको कि हम लोग पेंटिंग भी बोलते हैं, उसके सिलेबस को देखेंगे। फाइनली जो है CBSE के द्वारा नया हम लोग का सिलेबस रिलीज हो गया है टर्म वाइज। हम लोग तो सबको ही जानते ही हैं कि इस बार का जो बोर्ड का एग्जाम होने वाला है वो टू टर्म्स में होगा, Term 1 एंड Term 2। तो ये जैसे ही न्यूज आया था उसके बाद बहुत लोगों को कंफ्यूजन हो रहा था कि Term 1 में क्या क्वेश्चन आएगा, Term 2 में क्या क्वेश्चन आएगा, किन किन चैप्टर्स को Term 1 में पढ़ना है, किन किन चैप्टर को Term 2 में पढ़ना है। तो ये सारा बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा था। तो उसके लिए अब फाइनली CBSE द्वारा सिलेबस आ चुका है। अब ये सिलेबस को देखने से पहले दो तीन चीज मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर देता हूँ। ये आप लोग यहाँ पर तो इस Video Lecture में फाइनली सिलेबस जान जाओगे, साथ में ये सिलेबस आप लोग मेरे चैनल से पढ़ सकते हो। मैं इसके बाद अब एकदम सिलेबस का वीडियो, मतलब जो भी हम लोग को चैप्टर्स इसमें पढ़ना है, लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग वीडियो अपलोड करने लगूंगा, ठीक है। तो चलो इसमें हम लोग देख लेते हैं। पहले तो ये हम लोग जो पढ़ रहे हैं इसका कोड है कोड 049, ठीक। अब मेरा जो Video Lectures आएगा इसके चैप्टर्स का, या फिर इसको जब मैं पढ़ाऊंगा Fine Arts को या पेंटिंग को, तो उसमें आप लोग को इस लेक्चर में क्या क्या मिलेगा। तो देखो ये जो भी मैं लेक्चर लाऊंगा ना, हम लोग का जो इस बार का लेटेस्ट सिलेबस है, रिड्यूस सिलेबस है, टर्म वाइज सिलेबस है, उसके अकॉर्डिंग जो है वो लेक्चर्स होगा। जो नहीं पढ़ना है मैं साफ नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैं जो है काफी सिंपल और इजी लैंग्वेज में आप लोग को ट्रांसलेट करूंगा, ठीक है। बहुत Video Lectures पढ़े हैं यूट्यूब पे जिसमें कहाँ खत्म हुआ कहाँ शुरू हुआ कुछ स्टोरी लाइन नहीं है, आप लोग को समझ में नहीं आता है, आप लोग परेशान हो जाते हैं। और हम लोग सबको ही जानते भी हैं, अगर मैथ के स्टूडेंट हैं तो उनका मेन सब्जेक्ट्स हो गया फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो वाले हैं तो बायो, मैथ वाले हैं तो बायो मैथ, ठीक है। तो ये लोग मेन सब्जेक्ट, हम भी, हम, मेरे भी टाइम मैं भी ये मेन जो सब्जेक्ट होता है उसी को फोकस करता हूँ पूरे ईयर, ठीक है। या फिर कॉमर्स में भी उनका जो मेन सब्जेक्ट होता है। उसके बाद ये लास्ट में एग्जाम टाइम में ही मैक्सिमम स्टूडेंट पढ़ते हैं। इंटरेस्ट अगर किसी का है तो वो तो अलग है, लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट ऐसे ही करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग जब शुरू में पढ़ोगे तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको कंफ्यूजन होगा कि कहाँ शुरू हो रहा है, कैसे क्या हो रहा है। तो ट्रस्ट मी उस समय आप ये नहीं कि लेक्चर क्लोज किए, अरे समझ में नहीं आ रहा है, अरे ये तो अच्छा से एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, ऐसा एक्सक्यूज मत दीजिएगा। आप लोग एक बार देखिएगा, दूसरे बार देखिएगा, मैं वादा करता हूं आपको धीरे धीरे सारा चीज समझ में आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। हमसे पढ़ना मिनिमम मैं बोल रहा हूँ 30 मार्क्स का इसमें आपका जानते ही होंगे थ्योरी होता है, और जो 70 मार्क्स का होता है वो प्रैक्टिकल होता है, स्कूल से वो मिलता है। तो 30 मार्क्स का आपका थ्योरी होता है ना, उसमें मैं बोल रहा हूँ मिनिमम आपका 28 आएगा, और मैं बोल रहा हूँ आप सबका 30 में 30 आएगा। आता है इतना स्कोर, सब करते हैं, मैंने भी किया था, तो इसमें कोई टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद आता है सोर्स ऑफ स्टडी। तो मैं ये जो पढ़ा रहा हूँ आपको कहाँ से, तो मार्केट में आप लोग जब बुक के शॉप में जाओगे तो आपको दो तीन बुक पब्लिकेशन का बुक मिलेगा, ठीक है। उसका मैं नाम नहीं लूंगा, आप लोग को मार्केट में देख सकते हो। तो वो हो गया। और एक एनसीईआरटी का ई बुक भी लॉन्च हुआ है। तो उन तीन तीन चार बुक को मिला के मैं यहाँ पे जो है कंटेंट प्रिपेयर किया हूँ और आपको पढ़ाऊंगा, जो आने वाला Video Lectures होगा, ठीक है। और साथ में आपको अब लेक्चर तो देख रहे हो तो आपको नोट्स की भी तो जरूरत होगी ना, जिसको देख के आप रिवाइज करो, तो वो भी मैं फैसिलिटी प्रोवाइड करूंगा। तो चलो यहाँ पर हम लोग अपना सिलेबस देख लेते हैं, देन उसके बाद आगे इसके सिलेबस के बाद वीडियो लेक्चर्स भी आप लोग का आना शुरू हो जाएगा। पहले मैं Term 1 को कंप्लीट कर दूंगा क्योंकि उसका नवंबर लास्ट में सब स्कूल में या फिर दिसंबर के फर्स्ट वीक में एग्जाम होगा, और उसके बाद मैं Term 2 का भी सिलेबस कंप्लीट करूंगा। Term 1 में तो सब कोई जानते ही होंगे एमसीक्यू क्वेश्चंस आने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फाइनली हम लोग सिलेबस देखते हैं और नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे वीडियो लेक्चर के साथ, ठीक है। सो फाइनली ये रहा हम लोग का पेंटिंग का सिलेबस कोड 049 या फिर कह लो फाइन आर्ट्स का। हम लोग सब कोई जानते ही हैं इसका जो थ्योरी वाला पोर्शन है वो 30 मार्क्स का होगा और जो इसका प्रैक्टिकल वाला पोर्शन होता है वो 70 मार्क्स का, टोटल हो गया 100 मार्क्स। तो देखो ये फाइन आर्ट्स में जो है टोटल हम लोग को 4 यूनिट्स पढ़ना है। Term 1 जो है उसमें यूनिट 1 और यूनिट 2, जैसे यहाँ पर देखो ये टर्म वाइज है। Term 1 में हम लोग को यूनिट 1 और यूनिट 2 पढ़ना है। उसी तरह Term 2 में जो है यूनिट 3 और यूनिट 4 पढ़ना है। और यूनिट में देखें तो यूनिट में जैसे Term 1 का यूनिट देखें तो यूनिट 1 में हम लोग पढ़ेंगे the Rajasthani and Pahari school of miniature painting. इससे जो है यूनिट 1 से जो है 8 मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। उसी तरह यूनिट 2 में देखें तो the Mughal and Deccan school of miniature painting, इससे जो है 7 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। टोटल कितना हो गया ये बताओ, फिफ-, सॉरी हाँ 15 मार्क्स, ठीक है। तो Term 1 में यूनिट 1 और यूनिट 2 से क्वेश्चन आएंगे, टोटल 15 मार्क्स के, ठीक है। यहाँ पर हम लोग सिर्फ ओवरव्यू ले रहे हैं, इन यूनिट के अंदर हम लोग को क्या क्या पढ़ना है वो डिटेल में आगे हम लोग थोड़ा सा देखेंगे, ठीक है। उसके बाद अब Term 2 की बात करी जाए तो Term 2 में जो है यूनिट 3 और यूनिट 4। यूनिट 3 में जो है the Bengal school of painting के बारे में हम लोग पढ़ेंगे और द और उसके बाद, अ, यूनिट 4 में जो है Indian national flag and the modern trends in Indian arts के बारे में पढ़ेंगे। इससे जो है 7 मार्क्स का, सॉरी 8 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और जो यूनिट 4 है इससे 7, इसके टोटल कितने हो गए 15 मार्क्स। तो टोटल यहाँ पे हम लोग का हो गया 30 मार्क्स का क्वेश्चन। तो Term 1 में जान गए यूनिट 1 और यूनिट 2 से क्वेश्चन आएगा। Term 2 में जो है यूनिट 3 और यूनिट 4 से क्वेश्चन आएगा, टोटल हो गए 13। अब चलिए, अब जैसे यूनिट 1 में हम लोग को क्या क्या पढ़ना है, क्योंकि इसमें टॉपिक भी हम लोग का रिड्यूस हो गया है सिलेबस, टर्म वाइज तो हुआ ही स्प्लिट, आप लोग का तो सिलेबस का बर्डन डिवाइड हो ही गया है, साथ में चैप्टर्स के अंदर से टॉपिक को भी रिमूव कर दिया गया है। तो चलिए उसको हम लोग देखते हैं आगे डिटेल में।
So here we go, as we know term 1 में जो है हम लोग का यूनिट 1 और यूनिट 2 से क्वेश्चन आना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर थोड़ा सा हम समझना, यूनिट 1 में मान लो आपका 2 चैप्टर्स है। चैप्टर नंबर ए जो है वो है राज-, द राजस्थानी स्कूल और चैप्टर नंबर जो बी होगा वो होगा द पहाड़ी स्कूल, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बस समझा रहा हूँ, मतलब इनके अंदर भी डिवीजन है, मतलब यूनिट 1 के अंदर आप लोग कह लो तो 2 चैप्टर पढ़ना है, द राजस्थानी स्कूल और आगे आप लोग देखेंगे द पहाड़ी स्कूल, ठीक। तो देखो इसमें राजस्थानी स्कूल में इनका कैसे ओरिजिन हुआ और ये फर्दर कैसे डेवलप हुआ, इनके सब स्कूल्स के बारे में पढ़ेंगे, मेवाड़, बूंदी, जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़ एंड जयपुर। उसके बाद इसका मेन फीचर्स पढ़ेंगे राजस्थानी स्कूल का और कुछ इसमें जो पेंटिंग्स है उसका एप्रिसिएशन देखेंगे कुछ राजस्थानी पेंटिंग्स का, जिसमें कि हम लोग पढ़ेंगे appreciation Maru Ragini, Chaugan players, Krishna on swing, Radha Bani Thani और Bharat meets Rama at Chitrakuta. In paintings का हम लोग एप्रिसिएशन पढ़ेंगे। इनको ये कुछ राजस्थानी पेंटिंग्स है, इनका एप्रिसिएशन। तो इसमें हम लोग को ये चीज पढ़ना। आगे चलिए देखते हैं अब हम लोग। सो नेक्स्ट इसका है द पहाड़ी स्कूल। जैसा कि मैंने बताया यूनिट 1 में 2 चैप्टर्स हैं, द राजस्थानी स्कूल और द पहाड़ी स्कूल। तो इसमें भी सेम हम लोग इसका पहले ओरिजिन डेवलपमेंट पढ़ेंगे, इसके सब स्कूल बसोली, गुलेर, कांगड़ा, चंबा एंड गढ़वाल के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद मेन फीचर देखेंगे पहाड़ी स्कूल का और इसमें भी कुछ पहाड़ी पेंटिंग्स हैं उनका एप्रिसिएशन देखेंगे, ठीक। तो इसमें 2 पेंटिंग्स हैं, कृष्णा विथ गोपीज और दूसरा जो है Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavan. ये 2 पेंटिंग्स का, पहाड़ी पेंटिंग्स का एप्रिसिएशन पढ़ेंगे। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट देखते हैं। सो, अब नेक्स्ट हम लोग का यूनिट 2, इसके अंदर भी 2 चैप्टर्स हैं, the Mughal school and the Deccan school. तो चलिए पहले द मुगल स्कूल में देख लेते हैं हम लोग को क्या-क्या पढ़ना है, ठीक। तो द मुगल स्कूल में हम लोग इसका देखेंगे origin and development, main feature देखेंगे मुगल स्कूल का और मुगल पेंटिंग्स 4 हैं उनका एप्रिसिएशन हम लोग देखेंगे। इसमें पहला पेंटिंग जो है वो है कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धना, दूसरा जो है falcon on a bird race, तीसरा जो है कबीर एंड रायदास और फोर्थ जो है वो है मैरिज प्रोसेशन ऑफ दारा। यहाँ पर ये सीको होगा, हो सकता है मे बी टाइपिंग मिस्टेक हो। ये 4 मुगल पेंटिंग्स का एप्रिसिएशन पढ़ना है। इसमें आप लोग एक चीज नोटिस किए होंगे, इसमें सब स्कूल्स के बारे में नहीं पढ़ना है। इसी तरह जो डेक्कन स्कूल है इसके बाद वाला, मतलब यूनिट 2 का चैप्टर 2 मान लो या फिर, अ, बी वाला मान लो, तो उसमें भी सब स्कूल्स के बारे में नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए उसको देखते हैं हम लोग। सो द डेक्कन स्कूल, इसमें भी देखिए ओरिजिन एंड डेवलपमेंट इसका मेन फीचर पढ़ेंगे हम लोग डेक्कन स्कूल का और एप्रिसिएशन, एप्रिसिएशन पढ़ेंगे कुछ डेक्कन पेंटिंग्स का। इसमें पहला जो पेंटिंग है वो है Hazrat Nizamuddin Auliya and Amir Khusro, Chand Bibi playing plough, polo sorry, ठीक है। तो ये दो जो डेक्कन पेंटिंग्स है इनका एप्रिसिएशन पढ़ना है। तो यहाँ पे हम लोग का Term 1 का यूनिट 1 एंड यूनिट 2 के अंदर क्या क्या चीज पढ़ना है डिटेल में हम लोगों ने देख लिया। अब Term 1 का वीडियो लेक्चर ये वीडियो लेक्चर के बाद जल्दी जल्दी आना शुरू होगा।
चार लेक्चर में Term 1 कंप्लीट हो जाएगा और मैं एक एमसीक्यू सीरीज भी ट्राई करूंगा लाने का, जिससे आप लोग का इस बार तो Term 1 में सिर्फ एमसीक्यू इनसे क्वेश्चन आएगा, तो कैसे उसको सॉल्व करना है क्वेश्चन कुछ प्रैक्टिस जरूर करा दूंगा। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट Term 2 देख लेते हैं। सो Term 2 में यूनिट 3 और यूनिट 4 से क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो यूनिट 3 पहले हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे Term 2 हम लोग का सिलेबस शुरू हो गया। The Bengal school of painting and modern trends in Indian art, ठीक है। इसमें देखो तो पहला जो है हम लोग national flag of India and symbolic significance of its forms and the colours, ठीक है। तो इसमें हम लोग नेशनल जो फ्लैग है उसका कैसे मतलब डेवलपमेंट हुआ था, इसका क्या सिंबल, इसके जो कलर्स है नेशनल फ्लैग का उसका क्या सिग्निफिकेंस है उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग इसमें भी बंगाल स्कूल के बारे में पढ़ेंगे, बंगाल स्कूल ऑफ पेंटिंग के बारे में, ठीक। इसमें जो है हम लोग सेम इसमें भी ओरिजिन एंड डेवलपमेंट देखेंगे बंगाल स्कूल ऑफ पेंटिंग का, इसका कुछ फीचर्स देखेंगे बंगाल स्कूल ऑफ पेंटिंग का, और इसमें भी कुछ बंगाल स्कूल के कुछ पेंटिंग्स हैं उनका एप्रिसिएशन देखेंगे। इसमें जो है जर्नी इंड, ठीक है, शिव एंड सती, और नेक्स्ट हम लोग का है राधिका, और जो फोर्थ नंबर वाला जो पेंटिंग है वो है मेघदूत। इन चारों पेंटिंग्स का जो है हम लोग देखेंगे एप्रिसिएशन। ये चारों पेंटिंग्स हम लोग के हो गए बंगाल स्कूल के पेंटिंग्स, ठीक। उसके बाद इसमें एक चीज और हम लोग पढ़ेंगे, contribution of Indian artist in the struggle for freedom movement. ये जो इंडियन जो आर्टिस्ट हैं जो ये पेंटिंग को करते थे उनका क्या कंट्रीब्यूशन था जो हम लोग का फ्रीडम मूवमेंट कंट्री में शुरू हुआ था, तो उसमें क्या इन लोग का कंट्रीब्यूशन था, तो उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो ये हो गया हम लोग का यूनिट 3। अब चलिए हम लोग यूनिट 4 देख लेते हैं। So unit 4, Indian national flag and the modern trends in Indian art. यहाँ पे मैं एक चीज क्लियर कर दूं, ये हो सकता है CBSE का कहीं टाइपिंग मिस्टेक हो, ठीक है, लेकिन ये जो इंडियन नेशनल फ्लैग है इसको हम लोग यूनिट 3 में ही पढ़ेंगे, जैसा उसके पहले सिलेबस में आप लोग देखे होंगे मेंशन होगा, तो ये यहाँ पर मिस्टेक हो सकता है। और ये हम लोग का जो मेन है यही है modern trends in Indian art. Unit 4 में हम लोग को यही पढ़ना है। इसमें हम लोग कुछ पेंटिंग्स के बारे में पढ़ेंगे, कुछ ग्राफिक्स के बारे में पढ़ेंगे और कुछ स्कल्पचर्स के बारे में पढ़ेंगे। पेंटिंग्स में हम लोग देखेंगे Rama vanquishing the pride of ocean, mother and child, haldi grinders, Mother Teresa. और उसी तरह ग्राफिक्स में हम लोग children, Devi, of walls, man, women and tree, इनके बाद इन कुछ ग्राफिक्स के बारे में पढ़ेंगे। उसी तरह स्कल्पचर में triumph of labour, Santhal Santlal family, cries unheard और गणेशा, इन ये कुछ स्कल्पचर्स हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक। तो Term 2 का ये हम लोग का Fine Arts का या फिर कह लो पेंटिंग का सिलेबस होता है। Term 2 का Video lecture जैसे Term 1 का खत्म होगा सिलेबस, उसके बाद मैं Term 2 भी शुरू कर दूंगा, ठीक है। इसमें मैं जब सीरीज लाऊंगा क्वेश्चन प्रैक्टिस का तो एमसीक्यू के साथ साथ सब्जेक्टिव भी लाऊंगा, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में तो आपके सब्जेक्टिव भी क्वेश्चंस आएंगे। तो ये हम लोग का हो गया थ्योरी का 13 मार्क्स का, यानी थ्योरी में हम लोगों ने देख लिया कि 13 मार्क्स का कैसे क्या सिलेबस डिस्ट्रीब्यूशन है। अब प्रैक्टिकल का जो है 70 मार्क्स का, चलिए उसका डिस्ट्रीब्यूशन समझते हैं।
सो, प्रैक्टिकल हम लोग का देखिए इसमें भी टर्म वाइज डिवीजन हुआ है। Term 1 में जो है प्रैक्टिकल 35 मार्क्स का होगा, इसी तरह Term 2 में जो प्रैक्टिकल है 35 मार्क्स का होगा। मैं यहाँ पर एक चीज क्लियर कर दूं, प्रैक्टिकल जो है आप लोग के स्कूल वाले डिसाइड करेंगे, या तो वो लोग वाइवा लेते हैं और पेंटिंग्स बनवाते हैं, तो वो आप लोग स्कूल में ज़्यादा बेहतर होगा कि कंसल्ट करें। लेकिन जो CBSE दिया है वो भी मैं बता देता हूँ, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपके टीचर्स स्कूल में बताएंगे। एक तो वो लोग पेंटिंग बनवाते हैं और दूसरा वाइवा होता है और कुछ आपसे सबमिशन भी कराते हैं, ठीक है। तो इसमें पोर्टफोलियो जो असेसमेंट है इसके आप लोग को 10 मार्क्स के होंगे जो कि आप लोग सबमिट करेंगे घर से बना के, और पेंटिंग कंपोजिशन इसमें वहां पर आपसे कुछ बनवाया जाएगा और वाइवा भी होता है, तो इसके लिए आप लोग स्कूल में कंसल्ट कर लीजिएगा। तो Term 1 में 35 मार्क्स के ये हो गए, स्कूल में आप लोग कंसल्ट कर लेना, ऐसे मैं यहाँ पे बता ही दिया हूँ आपको, ठीक है। अच्छे से आप लोग ये देख भी सकते हो। उसी तरह Term 2 में देखा जाए तो ये भी 35 मार्क्स के होंगे। इसमें भी जो है एक पोर्टफोलियो असेसमेंट है जो कि जमा करना होगा आपको स्कूल में ही, ठीक है, वो 10 मार्क्स का होगा। और बात आता है आप 25 मार्क्स का, तो इसमें जो है कुछ आप लोग से पेंटिंग बनवाया जाता है स्कूल में और वाइवा भी होता है। आप लोग स्कूल में ही इसके लिए बेटर कंसल्ट कर लेना। और देखो यहाँ पर ये CBSE के सिलेबस में लिखा हुआ था, लिखा हुआ भी है, अच्छे से मेंशन किया हुआ है, these selected works prepared during the course by candidates and certified by the school authorities as the work done in the school will be placed before the examiners for assessment। देखो यहाँ पर साफ साफ ये चीज मेंशन किया गया है, जो ये प्रैक्टिकल है स्कूल अथॉरिटी द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा, तो वो आप लोग स्कूल में संपर्क कर लेना। तो फाइनली यहाँ पे हम लोग का ये सिलेबस कंप्लीट होता है। आई होप आपको सारा चीज समझ में आएगा। अब नेक्स्ट lecture में हम लोग मिलते हैं और देखते हैं हम लोग को सिलेबस में कैसे क्या पढ़ना है। बहुत आसानी से मैं पढ़ाऊंगा। तो चलिए इस video lecture को खत्म करते हैं। So thank you so much पूरा वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। अगर आप लोग ये चैनल पे मेरा फर्स्ट वीडियो देख रहे हैं, ऑफकोर्स fine arts का सिलेबस देख रहे हैं तो फर्स्ट ही वीडियो देख रहे हैं, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसको लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को बताइएगा कि इस चैनल पे fine arts का सिलेबस स्टार्ट हो रहा है ईजी लैंग्वेज में, किसी को नहीं समझ में आ रहा, कंफ्यूजन है, क्या पढ़ना है, वो सारा चीज़ यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। कमेंट में कोई क्वेश्चन हो, को, कोई क्वेरी हो तो जरूर मुझसे पूछिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग मिलते हैं चैप्टर्स वाले video lecture में। हम लोग अब सिलेबस पढ़ेंगे नेक्स्ट video lecture से। Bye bye.